इस नई उगी घास की महट ने टिड़ों की पूरी फौज को निमंतरन दे दिया है आम तोर पर टिड़े एकाकी जीव होते हैं लेकिन जब अचानक भोजन की बहुत आयत हो जाए वो एक जुट होकर एक ऐसी बेरोग टोग ताकत बन जाते हैं जो अपने रास्ते में आई हर चीज को चट कर जाते लेकिन ये तबाही अभी और भी बुरी होने वाली है ये टिड़े अब पंखों वाले वैस्त बन चुके हैं और इस तरह की अनुकूल परिस्थितियों में ये बदलाव तीन गुना जादा तेज होता है अब ये अपने भुकरणपन के चरम पर है और अपने पंखों के साथ इनकी तबाही करने की कोई सीमा नहीं है अपनी उड़ने की ख्षमता आ जाने के बाद ये टिड़े भोजन की तलाश में प्रति दिन 100 किलोमीटर से भी जादा का सफर तै कर सकते हैं इस वाले का विस्तार 500 वर्ग किलोमीटर का है और इसमें इनकी तादा कई अरब है ये मिलकर एक दिन में 40,000 तन भोजन खा जाएंगे जितनी तेजी से ये टिड़े किसी इलाके के पौधों का विनाश करते हैं उतनी तेजी से और कोई नहीं कर सकता अंत में जब भोजन खत्म हो जाएगा ये पूरी सिना भी उसके साथ ही खत्म हो जाएगी 20 साल से ज़्यादा समय से जमीन में पड़े इनके अंडों से बच्चे निकलने लगे है नन्ही टिडियों को हापर्स कहा जाता है क्योंकि इस समय ये उड़ नहीं सकती पनपती हुई घास की खुश्बू से ये खाने के नए अलाके धूर लेती है हापर्स को वैस्क होने में आम तोर पर चार हफ़ते लगते हैं लेकिन हालात अच्छे हों जैसे कि अभी तो ये बहुत तेजी से बड़ी हो सकती है एक जिखे की हर्याली खात्म होने पर पंकों से लैस ये वैस्क फिरोमोंस छोड़ती है इस गंध से जुन में दूसरों को पता चल जाता है कि अब आगे बढ़ना चाहिए और जुन्डों के मिलने से इनके बड़े बड़े दल बन जाते हैं हर वैस के टिड़ी रोज अपने वजन जितनी हर्याली चर लेती है और इनके दल हजारों टन हर्याली को सफ़ाचेट कर सकते हैं इन्हें लगातार आगे बढ़ते रहना पड़ता है टिड़ियों के दल हवा के साथ बढ़ते हैं उड़ने के इस तरीके में ताकत की सबसे ज़्यादा बचट होती है उड़ते समय इनके बड़े बड़े दलों के आपस में मिलने से ये कई अरब की तादाद में जमा हो जाती हैं और ऐसे बड़े दल 64 किलो मीटर तक चौड़े हो सकते हैं ये रास्ते में पढ़ने वाली हर खाने लाइक चीज़ को खत्म कर देती है